Class 11 chapter number 9 arithmetic progression RD Sharma exercise 19.4 का क्वेश्चन नंबर 11 है। Find the sum of all integers between 100 and 550 which is which are divisible by 9। हमको क्या करना है, हमको वे सारे नंबर के सम का मतलब वे सारे नंबर का सम फाइंड करना है जो 100 से 550 के बीच में आते हो और 9 से डिविजिबल। मतलब आप ऐसा समझो कि हमको 100 से 500 के बीच में वैसे वे सारे इंटीजर का सम करना जो 9 से डिविजिबल है, ठीक है। तो कौन कौन मतलब इसके बीच में कौन कौन से नंबर आते हैं जो 9 से डिविजिबल है, तो वही नंबर आते हैं जो 9 के मल्टीपल होंगे, ठीक है। तो आपको पहला नंबर तो आपको ढूंढना ही पड़ेगा जो 9 से डिविजिबल होता है, आपको पहला नंबर ढूंढना ही पड़ेगा। अगर आप, पह-, आप हमारा पहला काम होता है कि हम पहला नंबर ढूंढें, तो पहला नंबर जो होगा वो 108 होगा। 108 जो होगा वो पहला नंबर होगा इसके बीच में जो 9 से डिविजिबल होगा, ठीक है। और वो हमने कैसे पता करा, तो आप देखो, आप ना इसकी, आप देखो 99 जो होता है वो 9 से तो डिविजिबल होता है, 9 से डिविजिबल होता है ना। अब आप 9 में फिर 9 ऐड कर दो तो ये 108 हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो नंबर होगा 9 से डिविजिबल वो 108 ही होगा ना, और 108 जो है वो इनके बीच में, तो ये हो जाएगा 108 जो हो जाएगा वो पहला नंबर हो जाएगा इनके बीच में जो डिविजिबल है 9 से। फिर दूसरा नंबर कैसे निकालते हैं, दूसरा नंबर बहुत आसान है, आप इसमें 9 ऐड कर दो आपको सेकेंड नंबर मिल जाएगा। तो 108 में 9 ऐड करोगे ये हो जाएगा 170। तो नेक्स्ट जो नंबर होगा वो 117 होगा जो 9 से डिविजिबल होगा। आपको फिर से नेक्स्ट नंबर निकालना है, आप फिर से 9 ऐड कर दो। ध्यान रहे आप डि-, किससे डिवाइड करो, 9 से करो। अगर यहाँ पे 5 रहता तो आप 5 ऐड करते, 4 रहता तो 4 ऐड करते, 7 रहता तो 7 ऐड करते, जिससे डिवाइड करें उसी वही नंबर को हम ऐड करते हैं, ठीक है। अब आप 117 में 9 को ऐड करोगे तो ये हो जाएगा 124। तो नेक्स्ट नंबर जो होगा वो 124 होगा डिविजिबल 9 से। अब देखो, अब आपने फर्स्ट नंबर निकाल लिया, उसके बाद तो सेकंड और थर्ड नंबर निकालना बहुत आसान था। उसी तरह से आप देखो, आपको लास्ट नंबर निकालना ही पड़ेगा। अगर आपको सम निकालना है तो आपको लास्ट नंबर निकालना ही पड़ेगा। और लास्ट नंबर कैसे निकालेंगे, तो जो लास्ट नंबर है ना उसको 9 से आप डिवाइड कर दो, करो डिवाइड 9 से, तो ये हो जाएगा 55 है ना, क्या से डिवाइड करोगे, 6 से, 54 वन ज़ीरो और फिर वन आप दे दो एक बार में तो ये हो जाएगा नाइन। तो रिमाइंडर क्या बचा? रिमाइंडर, अब देखो रिमाइंडर ज़ीरो बचता तो यही नंबर हो जाता जो नाइन से डिवाइड होता, लेकिन ये तो नाइन से डिवाइड नहीं है, बच्चा है रिमाइंडर एक, एक रिमाइंडर बचा है तो आप एक ना इसको इसमें माइनस कर दो, 550 में आप वन माइनस करोगे हो जाएगा four nine, sorry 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 five forty nine, five forty nine हो जाएगा। और आप देखो 549 को आप जब नाइन से डिवाइड करोगे ना तो वो नंबर डिविजिबल होगा। आप देखो, आप रूल याद रखो बस, आपको दोबारा से डिवाइड करके चेक करने का जरूरत नहीं है। आप देखो जो पहला नंबर है उसको नाइन से डिवाइड करो, जिससे भी डिविजिबल वाले केस जब भी आए, जिससे भी डिविजिबल बुला पहला नंबर को डिवाइड करो नाइन से, तो यहाँ पर क्या आता रिमाइंडर वन आता ना, तो उस वाले केस में तो आप अटक जाते। तो आपको तो आगे जाना ना, अगर आप इसमें वन माइनस करोगे तो आप पहुंच पाएगे। रिमाइंडर वन आ गया ना, नाइन तक पहुंचने में कितना और हमें कितना चाहिए, एट चाहिए, तो आप एट यहाँ पर ऐड कर दो। तो ये तरीका एक हो गया। और दूसरा, फिर लास्ट नंबर को नाइन से डिवाइड करो, रिमाइंडर जो आया वो उसको इस जो रिमाइंडर आया वो आप उस नंबर में सब्ट्रैक्ट कर दो, वो नंबर से वो डिविजिबल हो जाएगा। ठीक है, वन सब्ट्रैक्ट कर दिया तो फाइव फोर्टी नाइन जो होगा वो नाइन से डिविजिबल हो जाएगा और वही यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, आपको विश्वास नहीं है, आप देखो चेक, मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि नाइन से डिविजिबल है। फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर कितने बार में आता है, सिक्स बार में, तो फिफ्टी फोर खत्म, फिर बचेगा नाइन और नाइन वन बार में तो नाइन हो गया, हो गया रिमाइंडर जीरो। तो जो नाइन फाइव फोर्टी नाइन है वो नाइन से डिविजिबल है। क्यों क्यों डिविजिबल है, क्योंकि रिमाइंडर जीरो आ गया। ठीक है, अब आपको बस इन्हीं नंबर का सम करना, वो तो हम कर ही सकते हैं, इन सारे नंबर का सम करना कोई बड़ी बात नहीं है हमारे लिए। हम क्या करेंगे, एस एन का फॉर्मूला लगा देंगे, और एस एन का कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, N up N by two A plus L वाला। क्यों, क्योंकि हमें लास्ट टर्म दिया हुआ है इसलिए। ठीक है, लास्ट टर्म हमें दिया हुआ है तो हमने लास्ट टर्म वाला फॉर्मूला लगा लिया। अब आप देखो आपको लास्ट टर्म, अब आप देखो आपके पास फर्स्ट टर्म क्या है, फर्स्ट टर्म है वन हंड्रेड एट, लास्ट टर्म क्या है four hundred fifty sorry five hundred forty nine. आपके पास फर्स्ट टर्म भी है लास्ट टर्म भी है, लेकिन आपके पास एन नहीं है, हमें एन निकालना पड़ेगा। एन कैसे निकालेंगे, तो अब देखो लास्ट टर्म हमें दिया हुआ है ना, तो लास्ट टर्म का फॉर्मूला लगा लेंगे। लास्ट टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो लास्ट टर्म है four hundred forty nine which is equal to A, A क्या है वन हंड्रेड एट है, प्लस एन माइनस वन और डी। डी कैसे निकालते हैं, डी के लिए हम क्या करते हैं, इन दोनों को माइनस करते हैं, सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, one hundred seventeen minus one hundred eight, तो one hundred seventeen minus one hundred eight ये नाइन हो जाएगा, तो डी आपका नाइन हो गया।
अब आप इसको इधर लेके आ जाओ तो ये हो जाएगा five hundred forty nine minus one hundred eight which is equal to n minus one into nine. तो फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन में आप वन हंड्रेड एट को हटाओगे क्या बच जाएगा, four hundred forty one. Four hundred forty one को आप नाइन से डिवाइड करोगे क्या आएगा, फोर्टी नाइन, ये हो जाएगा फोर्टी नाइन। तो हो गया n minus one which is equal to forty nine. इस वन को आप उधर लेके जाओ तो forty nine plus one fifty हो जाएगा, तो नंबर ऑफ टर्म्स फिफ्टी आ जाएगा। अब आप यहाँ पे फिफ्टी डाल दो, fifty by two, first term, first term है वन हंड्रेड एट और लास्ट टर्म है फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन। ये कैंसिल करोगे ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, twenty five, one hundred eight में आप ऐड करो फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन, ये हो जाएगा six fifty seven. Six fifty seven को टू ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा sixteen thousand four hundred twenty five. ठीक है, आप देखो एक बार। Next, next question number twelve है, find the sum of the series, find the sum of, आपको इस सीरीज का सम निकालना है और कितने टर्म्स तक निकालना है, थ्री एन टर्म्स तक निकालना है। ठीक है, तो आप देखो, आप इन दोनों को माइनस करो, फाइव माइनस थ्री टू, इन दोनों को माइनस करो सेवन माइनस फाइव टू, इन दोनों को माइनस करो सिक्स माइनस सेवन वन, फिर nine minus six three, twelve minus three three minus three. तो आप देख रहे हो डिफरेंस तो सेम नहीं आ रहा है। अगर डिफरेंस सेम नहीं आ रहा तो ये जो सीरीज है ना हमारे पास एपी में नहीं है। ठीक है, एपी में नहीं है, तो हमें एपी में से कन्वर्ट करना पड़ेगा। और हम कैसे करेंगे वो देखो आप। अब देखो हमारे पास सीरीज जो है वो है three five seven plus six plus nine plus twelve plus nine plus thirteen plus seventeen plus so on to three N, three N तक है। ठीक है, तो आप देखो, आप इनको साथ में ले लो, थ्री सिक्स नाइन को आप साथ में लिखो, Three six nine plus so on. अभी आप रुक जाओ, नंबर ऑफ टर्म्स हम आपको बताते हैं, प्लस फाइव नाइन थर्टीन। अब देखो हमने तीन दिन का ऐसे ब्रैकेट बनाया और लिख दिया। अब देखो five nine thirteen plus so on. हम आते हैं, अभी आते हैं इसमें नंबर ऑफ टर्म्स पर, लेकिन अभी हम फिलहाल थोड़ा कन्वर्ट कर लेते हैं एपी में। आप देख लो यहाँ का डिफरेंस क्या है, six minus three three, nine minus six three, AP में है nine minus four four, thirteen minus nine four, AP में है seven twelve seventeen, seven twelve seventeen plus so on. ठीक है, तो आप देखो ये पूरा चीज़ था, हमने इसको कितने हिस्सों में डिवाइड करा, एक हिस्सा ये, दो हिस्सा और ये तीसरा हिस्सा। तो हमने पूरे चीज़ को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया। तो इसमें कितने नंबर ऑफ टर्म्स थे, थ्री एन टर्म्स थे। तो जितना नंबर ऑफ टर्म आप उसको थ्री से डिवाइड कर दो, क्योंकि आपने इस पूरे सीरीज को आपने तीन पार्ट्स में डिवाइड करा है। तो आप इसको डिवाइड करो तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। तो अब देखो इसमें एन टर्म्स तक आएंगे नंबर, इसमें भी एन टर्म्स तक आएगा, इसमें भी एन टर्म्स तक आएंगे। ठीक है, अब आप देखो ऐसे समझ सकते हो। अब जैसे आप थोड़ी देर के लिए सपोज करो कि हमारे पास इतना ही टर्म्स है, three five seven six nine twelve nine thirteen seventeen. ठीक है, आपने इसको एपी में कन्वर्ट करा, कैसे, इसको, इसको और इसको साथ में रखा, पहले थ्री सिक्स नाइन, फिर इसको साथ में रखा five nine thirteen, five nine thirteen, और फिर इसको साथ में रख लिया सेवन ट्वेल्व सेवनटीन। तो आप देखो टोटल कितने टर्म्स थे, नाइन टर्म्स थे। तो आपने देखो इनको तीन पार्ट्स में डिवाइड करा, तो टोटल हर टर्म से कितने टर्म्स आए, देखो तीन तीन टर्म्स आए हैं। ठीक है, तो उसी तरह से तीनों पार्ट जो पार्ट्स है हमने इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ठीक है, तो हर में एन एन टर्म्स आ जाएगा। दिक्कत तब होती जब ये कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता, दिक्कत तब होती जब हम कम्प्लीटली डिवाइड नहीं कर पाते।
जैसे यहाँ पर होता कि ये लास्ट टर्म हो ही नहीं रहा होता तो टोटल एट टर्म होता और एट को आप थ्री से डिवाइड कर नहीं पाओगे, तो एक टर्म यहाँ पे कम आता, तो उसी तरह से वो बात कम आ जाता। तो उस केस में तो हम आए ही नहीं है, हम यहाँ पे प्रॉपरली डिवाइड कर पा रहे हैं, तो इसलिए तीनों में जो होगा equal equal number of terms जाएगा और वो होगा एन। बस आपको बस सम कर देना है और ख़त्म हो जाएगा। अब देखो इसका सम करो, ए होता है फर्स्ट टर्म क्या है थ्री है, और डी होता है कॉमन डिफरेंस। डिफरेंस कैसे निकालते हैं, सिक्स माइनस थ्री, सेकेंड को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, सिक्स माइनस थ्री थ्री हो जाएगा। तो सम का फॉर्मूला लगा लो। अब देखो आप इस बार ना लास्ट टर्म हमें नहीं दे रखा है, तो इस बार हम ना वो वाला फॉर्मूला नहीं लगा के हम सम वाला ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, N by two, two A plus N minus one. हम इस बार ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। क्यों लगाएंगे ये वाला फॉर्मूला? क्योंकि इस बार हमें लास्ट टर्म नहीं दे रखा है इसलिए। तो एस एन, तो एन बाई टू क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स तो एन ही है, और टू ए, ए तो फर्स्ट टर्म है three plus N minus one D, D common difference three है, तो एन अपॉन टू ये हो जाएगा सिक्स प्लस इसको आप अंदर मल्टीप्लाई करो थ्री एन माइनस थ्री, तो हो जाएगा N upon two three N, और सिक्स माइनस थ्री थ्री हो जाएगा, तो यहाँ से three common three N upon two N plus one, यहाँ से ये आ गया प्लस प्लस प्लस। अब आप देखो यहाँ पे भी लगाओ तो यहाँ पर फर्स्ट टर्म क्या है फाइव है, और कॉमन डिफरेंस क्या है, इन दोनों को माइनस करो, नाइन सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, नाइन माइनस फाइव फोर हो जाएगा, तो हो गया N upon two two A. अब देखो टू ए फर्स्ट ए है five plus D N minus one into D, D है फोर, तो ये हो जाएगा N upon two, two into five ten, और ये हो जाएगा फोर एन माइनस फोर, तो ये हो गया N upon two four N minus नहीं plus six, ten minus four six हो जाएगा, प्लस एन अपॉन, आप देखो यहाँ से टू कॉमन करोगे, ये टू ये ऐसे कुछ कैंसिल करेगा तो यहाँ पर आ जाएगा टू एन प्लस थ्री, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पर, यहाँ पे भी यही सम का फॉर्मूला लगाओ। फर्स्ट टर्म क्या है, फर्स्ट टर्म है सेवन और कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस कैसे निकाल, इन दोनों को माइनस करो, ट्वेल्व माइनस सेवन फाइव हो जाएगा, तो ये हो गया N upon two, first two into first term, first term है seven plus N minus one into D, D है फाइव, plus n upon two, two into seven fourteen plus n minus one into five, ये हो गया n upon two fourteen plus five n minus five, तो ये हो जाएगा एन अपॉन टू, हम्म, ये हो गया फाइव एन और nine minus five, sorry fourteen minus five plus nine. अब आप इन तीनों का सम करो, क्या आ जाएगा। आप देखो तीनों में एन कॉमन है, तीनों में क्या है कॉमन है, एन कॉमन है, तो आप तीनों में एन कॉमन कर लो। तीनों में आप देखो n upon two, n upon two, ये चीज़ आप कॉमन करो, एन अपॉन टू, यहाँ पर हो जाएगा क्या, थ्री एन कॉमन हुआ, एन प्लस वन प्लस यहाँ पर तो वन अपॉन टू था नहीं, एन तो बाहर हो गया लेकिन वन अपॉन टू था नहीं, तो मल्टीप्लाई कर दो टू से, और यहाँ से एन अपॉन टू चला गया, तो ये हो गया फाइव एन प्लस नाइन, तो n upon two three n plus three plus four n plus seven और ये हो गया five n plus nine, three n four n seven n और seven n plus five n, ये हो गया twelve n, three four nine क्या हो जाएगा, देखो थ्री सेवन टेन और टेन प्लस नाइन नाइनटीन, तो कुछ ये आ जाएगा, ठीक है, n upon two twelve n plus nineteen, ठीक है। अब देखो एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, find the sum of all those integers between hundred and eight hundred each of which on division by sixteen leaves the remainder. हमको वो सारे इंटीजर, मतलब हमको हंड्रेड से एट हंड्रेड के बीच में वो सारे नंबर का, वो सारे इंटीजर का सम करना है जो सिक्सटीन से डिवाइड करने पर रिमाइंडर सेवन दे, ठीक है। I hope आप क्वेश्चन समझ गए होंगे क्या करना है हमें, कि हमको हंड्रेड से एट हंड्रेड के बीच में वे सारे नंबर का सम करना है जो कि सिक्सटीन से डिवाइड होने पर सेवन रिमाइंडर थे। तो ऐसे कौन से नंबर हो सकते हैं, तो पहला नंबर तो हमें ढूंढना पड़ेगा, ठीक है।
तो सिक्सटीन से ना रिमाइंडर सेवन देना चाहिए। तो आप देखो हंड्रेड को पहले सिक्सटीन से डिवाइड करो, क्या आएगा आप देखो। अगर हम सिक्स से देते हैं तो फोर आ जाएगा रिमाइंडर। अच्छा रिमाइंडर फोर आ गया ना। अब देखो अभी हमने सेवन नहीं आया, हमने सिक्स वन हंड्रेड को सिक्सटीन से डिवाइड करा, रिमाइंडर फोर आया है। रिमाइंडर सेवन और फोर में दोनों का डिफरेंस क्या है, थ्री का है, तो आप थ्री ना इस नंबर पर ऐड कर दो, आ जाएगा। वन हंड्रेड थ्री को अब आप सिक्सटीन से डिवाइड करो तो अब दो सिक्स बार में, अब देखो हम ये बचेगा नाइन्टी सिक्स और माइनस करोगे सात, अब देखो रिमाइंडर सात आ गया आपका। तो पहला नंबर तो आपको मिल गया कि इसके बीच में पहला नंबर होगा वन हंड्रेड तीन, जिसको आप जब सिक्सटीन से डिवाइड करो तो रिमाइंडर सेवन आएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिक्सटीन से डिवाइड करना है ना, इसमें सिक्सटीन ऐड कर दो, बस हो जाएगा। इसमें सिक्सटीन ऐड करोगे वन हंड्रेड नाइनटीन हो जाएगा। आपको थर्ड नंबर निकालना है, फिर इसमें आप सिक्सटीन ऐड करो, वन हंड्रेड नाइनटीन में फिर सिक्सटीन ऐड करोगे, आपको थर्ड नंबर मिल जाएगा, वो होगा वन थर्टी फाइव। इसी तरह से सो ऑन। अब आपको लास्ट नंबर ढूंढना है, अगर आपको इनका सम करना है तो आपको लास्ट नंबर ढूंढना पड़ेगा। और लास्ट टर्म हम कैसे ढूंढेंगे, तो आप देखो एट हंड्रेड को डिवाइड करो सिक्सटीन से, तो ये हो जाएगा फोर। अगर हम फाइव से देंगे तो एट्टी तो आ जाएगा, हाँ तो दे देते हैं फाइव ही से, फाइव से आप दो, क्या ही कर सकते हो, ज़ीरो, तो ये ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। मतलब एट हंड्रेड जो है, एट हंड्रेड जो है वो डिविजिबल है किससे, सिक्सटीन से।
हम्म डिविजिबल है ना, और हमें रिमाइंडर कितना चाहिए। अब हम देखो आपका रिमाइंडर आ रहा है जीरो और आपको रिमाइंडर क्या चाहिए, सेवन चाहिए, तो दोनों में डिफरेंस क्या है, सेवन। अब हम देखो एट हंड्रेड से ज़्यादा आपको नहीं चाहिए, आपको एट हंड्रेड के पीछे ना नंबर चाहिए, तो आप माइनस करो एट हंड्रेड में सेवन। अब देखो आपको आगे चाहिए तो प्लस करना। अब देखो आपको जो रिमाइंडर चाहिए और जो रिमाइंडर आपको पास है उन दोनों का डिफरेंस करना। और अगर आपको आगे जाना हो, जैसे आपको हंड्रेड के पीछे आप नंबर ले ही नहीं सकते, आपको हंड्रेड के आगे जाना हो तो आप प्लस कर देना। और आपके जैसे हंड्रेड लास्ट नंबर है, आपको इसके पीछे आना है और आपने इसको डिवाइड करा जीरो आ गया और आपको रिमाइंडर आना है कितना चाहिए सेवन, तो दोनों का डिफरेंस क्या है सेवन है, तो सेवन इसमें सब्ट्रैक्ट कर देना। तो एट हंड्रेड में आप जब सेवन सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा सेवन हंड्रेड नाइन्टी थ्री। अब देखो सेवन हंड्रेड नाइन्टी थ्री को सिक्सटीन से डिवाइड दो, देखो क्या आता है, तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर, फोर बार में दिया सिक्सटी फोर, तो ये हो गया फिफ्टीन, और फिफ्टीन तो जाएगा नहीं तो इसको थ्री से दे दो। अब आप नाइन से दो तो ये हो जाएगा one forty four, one forty four यही होगा ना, और ये तो रिमाइंडर नाइन आ जाएगा। हम्म, ठीक है, और हमने चेक कर लिया एक बार, ये तो रिमाइंडर नाइन आ जाएगा, वैसे तो हम नहीं कर पाएंगे। हम्म, तो आप अभी भी सेवन और नाइन में दो का डिफरेंस रह गया है, तो आप दो और हटा दो इसमें से, तो ये हो जाएगा सेवन नाइन्टी, मतलब सेवन ये हो जाएगा सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन हो जाएगा। अब आप इसको सिक्सटीन से डिवाइड दो तो कितने बार में दोगे, फोर बार में सिक्सटी फोर, ये हो गया वन फिफ्टी वन, और इसको नाइन बार में दे दो वन फोर्टी फोर। अब आप देखो रिमाइंडर सेवन आ चुका है, आपको रिमाइंडर सेवन ही चाहिए था। तो लास्ट टर्म क्या हो गया, लास्ट टर्म हो गया सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन। तो इस बार ये जो काम नहीं आया प्रोसेस, खैर फिर भी हमने निकाल तो लिया ही। अब I hope आपको समझ आया होगा कि हमने कैसे निकाला। इस बार के केस में पता, पता है क्या हुआ हमारे साथ, अब देखो हमको रिमाइंडर सेवन चाहिए था तो हम पीछे से जा रहे थे ना, तो आप देखो सिक्सटीन माइनस सेवन करो क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो आपको नाइन माइनस करना था इसमें से, ठीक है। अब देखो आपको किन का सम करना है, आपको इन सारे नंबर्स का सम करना, one hundred three, one hundred nineteen, one hundred thirty five, so on seven ninety one. अब करो सम, तो हम यहाँ पे एस एन का कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, N by two A plus L. क्यों हमने ये वाला लगाया, क्योंकि हमें लास्ट टर्म दिया हुआ था इसलिए, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म हमारा क्या दिया हुआ है, वन हंड्रेड थ्री डी, डी हम कैसे निकालते हैं, तो सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, one hundred nineteen minus one hundred three, ये हो जाएगा सिक्सटीन, ये हो गया डी। अब यहाँ पे आप देखो आपके पास लास्ट टर्म दिया हुआ है, लास्ट टर्म दिया हुआ है सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन, तो आप लास्ट टर्म का फॉर्मूला यूज करो। लास्ट टर्म का फॉर्मूला होता है A plus N minus one, sorry A plus N minus one into D. First term क्या है, फर्स्ट टर्म है one hundred three plus N minus one और डी, डी है सिक्सटीन, ठीक है। लास्ट टर्म है सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन। अब आप सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन में वन हंड्रेड थ्री हटा दो, seven hundred ninety one minus one hundred three which is equal to N minus one into sixteen. तो seven hundred ninety one minus one hundred three ये हो जाएगा six hundred eighty eight which is equal to N minus one into sixteen. अब आप इसको डिवाइड करो सिक्सटीन से, ये हो जाएगा फोर्टी थ्री। तो ये हो गया N minus one which is equal to forty three. तो एन हो जाएगा, इस वन को इधर लेके आ जाओ तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर, ठीक है। अब आप रख दो एन की जगह रख दो फोर्टी फोर, तो ये हो जाएगा forty four by two A plus L. तो फर्स्ट टर्म है वन हंड्रेड थ्री और लास्ट टर्म है सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन। तो ये टू के टेबल से कैंसिल होगा ट्वेंटी टू बार में, ट्वेंटी टू। अब आप इन दोनों का सम करो, तो seven hundred ninety one plus one hundred three ये हो जाएगा एट नाइन्टी फोर। अब आप एट नाइन्टी फोर को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करोगे, ये हो जाएगा nineteen thousand six hundred sixty eight. ठीक है, nine thousand six hundred sixty eight answer हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है सॉल्व। हमको इस सीरीज को सॉल्व करना है। हमको ना इस सीरीज का सम दिया हुआ है और आपको सम कितना दिया हुआ है वन हंड्रेड फिफ्टीन, और हमें क्या करना है, एक्स निकालना है। सॉल्व का मतलब होता है कि वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ पे वेरिएबल क्या है एक्स, तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो अब देखो यहाँ पे सम का फॉर्मूला लगा दो। अब देखो इस सीरीज में है ना, तो सम का फॉर्मूला ही लगेगा। फर्स्ट टर्म क्या है ट्वेंटी फाइव है, डी कैसे निकालते हैं, दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, twenty two minus twenty five ये हो जाएगा माइनस थ्री। अब आप एस एन का फॉर्मूला लगा दो, एस एन का कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे हम, ये वाला ए प्लस this. तो अब देखो आपके पास फर्स्ट टर्म तो दिया हुआ है, एस एन मतलब सम ही दिया हुआ है, ठीक है, तो नंबर ऑफ टर्म्स तो नहीं पता। फर्स्ट टर्म है ट्वेंटी फाइव और लास्ट टर्म हमने इस लास्ट टर्म वाला फॉर्मूला इसलिए लगाया क्योंकि हमारे पास लास्ट टर्म दिया हुआ है एक्स, ठीक है। तो हम नंबर ऑफ टर्म्स निकालो, नंबर ऑफ टर्म्स कैसे निकालेंगे, अब देखो लास्ट टर्म तो हमें दिया हुआ है ना, तो लास्ट टर्म का फॉर्मूला लगा लो, A plus N minus one into D which is equal to X. First term है ट्वेंटी फाइव, एन माइनस वन और डी है minus three which is equal to X. तो ये उधर भेजेगा तो N minus one upon minus three which is equal to twenty five minus X. तो ये हो गया N minus one which is equal to X minus twenty five upon में थ्री, तो इस वन को इधर तो N which is equal to X minus twenty five upon three plus one, तो ये हो गया N equal to X minus twenty five plus three upon में three, N which is equal to X minus twenty two upon three. अब देखो एन क्या आ गया आपका, एन आ गया X minus twenty two upon three, वो चीज़ आप यहाँ पे रिप्लेस कर दो, X minus twenty two upon three into twenty five plus X which is equal to, इस टू को इधर शिफ्ट करो तो वन हंड्रेड फिफ्टीन इंटू टू, ठीक है।
इस थ्री को इधर शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा x minus twenty two into twenty five plus x which is equal to one eleven hundred fifteen into two. अब मल्टीप्लाई करो ज़रा, x into twenty five, twenty five x minus twenty two into twenty five, twenty two into twenty five, ये हो जाएगा माइनस फाइव हंड्रेड फिफ्टी, और फिर इसको इसके साथ, तो इसको इसके साथ, अच्छा minus twenty two x plus x square which is equal to one hundred fifteen into two. अब देखो ना x into x x square भी तो आएगा, तो ये कुछ हो गया हमारे पास ऐसा, तो ये हो गया x square minus twenty two x. अब देखो twenty five x minus twenty two x, ये हो जाएगा क्या plus three x minus five hundred fifty which is equal to eleven, one hundred fifteen को अगर आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, टू थर्टी हो जाएगा। तो x square plus three x, और ये थ्री कहाँ गया हमारे पास, ये थ्री भी यहीं पे मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो जब आप टू थर्टी को थ्री से करोगे तो ये हो जाएगा सिक्स नाइन्टी प्लस फाइव फिफ्टी, ठीक है। तो ये हो गया x square plus three x plus one forty which is equal to zero. Five fifty plus six ninety, ये हो जाएगा twelve hundred forty, sorry one thousand forty. करो अब आप क्या ही कर सकते हो। तो ट्वेल्व फोर्टी को टू से करोगे हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी, सिक्स ट्वेंटी भी टू से जाएगा, हो जाएगा three ten, three ten further two से जाएगा, हो जाएगा वन फिफ्टी फाइव। अब अब ये टू से तो नहीं जाने वाला है, देखो थ्री से जा रहा है क्या, नहीं थ्री से भी नहीं जा रहा है तो फाइव से तो ज़रूर जाएगा। थर्टी वन हो गया, थर्टी वन तो प्राइम नंबर है, तो आप डिवाइड को तो किसी भी नंबर से नहीं कर पाओगे। अब ये क्या बन रहा है, ten ten two twenty, two twenty और टू फोर्टी, नहीं थ्री तो नहीं आने वाला। यहाँ पर मुझसे गलती हो गई, यहाँ पर ये पता नहीं कैसे लिख दिया मैंने, ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स तो नहीं होता, इधर आता तो ये होता एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ये माइनस थ्री यहाँ पर आ जाता, ये माइनस थ्री होता, ये ऊपर जाता तो माइनस थ्री होता, तो ये होना था माइनस ट्वेंटी एट, तो ये हो गया माइनस ट्वेंटी एट, और यहाँ का माइनस थ्री तो रहता ही ना, तो ये माइनस गया, टू गया, माइनस थ्री गया, माइनस हुआ, यहाँ पे माइनस हुआ, ठीक है, यहाँ पर ट्वेंटी एट, तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है, माइनस ट्वेंटी एट एक्स और minus twenty eight into twenty five, twenty eight into twenty five, seven hundred, seven hundred, ये इधर जाता सेवन हंड्रेड, बचता क्या, तो वो बचता सिर्फ यहाँ पर माइनस का फाइव एक्स। तो फाइनली आप देख लेना एक बार, गलती हो जाती है मुझसे, तो ये हो जाएगा टेन और इधर आएगा तो minus ten, which is equal to zero, यही रहता है ना बस। हम्म हम्म, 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 हम्म। अब यहाँ देखो मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं हो पाएगा, बिल्कुल नहीं हो पाएगा, तो अब लगा लो फॉर्मूला, ये हो गया five plus minus square root of twenty four minus four A C, तो माइनस फोर ए है वन और सी है माइनस टेन, तो ये हो जाएगा फोर्टी अपॉन में टू। फिर कुछ गलती हो गई क्या यार, Twenty five minus twenty eight minus three x आना था, माइनस थ्री एक्स। तो यहाँ पे मिडिल टर्म तो हो जाएगा स्प्लिट। अब आप देखो यहाँ पर हम सॉल्व कर रहे हैं इसको, यहाँ पे थोड़ा सा ख़राब हो गया, आप बस इतना ध्यान रखना हमारे पास जो इक्वेशन बना वो ये कुछ बना है, हाँ ये बना है हमारे पास, ठीक है। तो बस आपको इसको ध्यान रखना है, बाकी तो सॉल्व ही करना है ना, वो तो आप भी कर सकते हो, थोड़ा सा मैनेज, एक ही क्वेश्चन का बात है यार, मैनेज कर लेना आप। अब आप देखो यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट लगाओगे तो मिडिल टर्म स्प्लिट कैसे लगाते हैं, हम माइनस थ्री एक्स को कुछ इस तरह से तोड़ते हैं कि उसका जो प्रोडक्ट है ना वो इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल आ जाए। इन दोनों का product minus ten into this minus ten x square, तो इसको हम लिख सकते हैं ना minus minus five x plus two x. अब देखो ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स और इन दोनों का प्रोडक्ट करोगे बन गया minus ten x, ten x square. तो आप इसका मिडिल टर्म स्प्लिट करोगे तो आएगा x square minus five x plus two x minus ten which is equal to zero. इन दोनों में x common, x minus five, इन दोनों में two common, x minus five which is equal to zero. तो x which is equal to five, मतलब एक्स माइनस फाइव और ये हो जाएगा x plus two which is equal to zero. तो यहाँ से एक्स की दो वैल्यूज आ जाएगी, एक फाइव और एक माइनस टू, ठीक है। फाइव नहीं हो पाएगा और माइनस टू हो जाएगा। अब आप बोलोगे वो कैसे आपने पता कर लिया कि फाइव नहीं हो पाएगा। आप देखो ट्वेंटी फाइव में से थ्री हटाओगे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में से थ्री हटाया नाइनटीन, नाइनटीन में से थ्री हटाया सिक्सटीन, सिक्सटीन से थ्री हटाओ थर्टीन, थर्टीन से थ्री हटाओ टेन, टेन से थ्री हटाओ, मतलब आप ऐसा समझो डी क्या है माइनस थ्री है ना, तो आप माइनस थ्री ऐड कर दो सारे में, फिर टेन में माइनस थ्री ऐड करोगे seven, seven minus three add करोगे minus four, sorry four, four में माइनस थ्री ऐड करोगे वन, कहीं पर फाइव आया क्या, नहीं आया ना फाइव, तो फाइव हो कहाँ से पाएगा, इसीलिए x equal to minus two हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप थोड़ा सा मैनेज करना इसमें। नेक्स्ट कराता हूँ मैं आपको, एकदम सेम क्वेश्चन है। अब देखो हमको यहाँ पे भी x निकालना है ना, तो इस सीरीज का सम हमको ये दे रखा है, ठीक है। हम सम पर आते हैं, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एस एन का फॉर्मूला होता है n upon two a plus l. और देखो आपको सम दे रखा है five ninety, number of terms नहीं पता, लेकिन फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म पता है, इसलिए तो यही वाला फॉर्मूला लगाया हमने। लास्ट टर्म हमें पता हो तो ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं।
तो आप एन निकालो, एन कैसे निकालेंगे, लास्ट टर्म आपको दिया रखा है ना एक्स, और ए, ए होता है फर्स्ट टर्म वन है, और डी, डी कैसे निकालते हैं, सेकंड को फर्स्ट से माइनस करो, फोर माइनस वन थ्री, तो डी थ्री हो जाएगा। लास्ट टर्म का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D which is equal to X, first term one है और डी है three which is equal to X, इस वाले वन को इधर लेकर आओ, ये हो जाएगा N minus one into three which is equal to X minus one. इस थ्री को नीचे ले आओ तो N minus one which is equal to X minus one upon three, इस वन को उधर शिफ्ट करो, N which is equal to X minus one upon three plus one. अब आप यहाँ पे एलसीएम ले लो, N which is equal to A three को इधर, इस वन को इधर, तो ये हो गया एक्स माइनस वन, इस वन को इधर x minus one into one x minus one, three को इस वन के साथ तो थ्री और अपॉन में वन इंटू थ्री थ्री, और ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x minus one plus three two और अपॉन में थ्री, तो ये हो गया एक्स प्लस टू अपॉन में थ्री। ठीक है, तो अब एन के जगह ये चीज़ रिप्लेस कर दो, five ninety which is equal to N है। अब पहले इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर लो, तो ये हो जाएगा फाइव नाइन्टी इंटू टू और नंबर ऑफ टर्म है एक्स प्लस टू अपॉन में थ्री और ये हो गया वन प्लस एक्स। इस थ्री को इधर तो two into three six, six into five ninety which is equal to, आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, x into one x, x into x x square, two into one two और two into x two x. ठीक है, तो ये हो गया three thousand five forty which is equal to x square two x plus x three x plus two, इस टू आप इसको इधर ही ले आओ तो ये हो जाएगा x square plus three x और प्लस टू माइनस दिस, तो ये हो जाएगा माइनस, आप उसमें टू माइनस कर दो बस, क्या हो जाएगा थ्री थाउजेंड फोर फिफ्टी में आप अगर टू हटा भी दोगे तो ये हो जाएगा three thousand four hundred four, ये कुछ तो बहुत लंबा चौड़ा आ गया। चलो कोई नहीं, करना तो पड़ेगा ही। किससे डिवाइड दें हम, ये आप सोचो, एट से दें, हाँ एट से हम दे सकते हैं, एट से देंगे फोर थर्टी वन आ जाएगा, ठीक है। अब इस फोर थर्टी वन को हम किससे डिवाइड दें, किससे जाएगा ये, सेवन से जाएगा? नहीं, सेवन से तो नहीं जाएगा। फोर थर्टी वन को अगर हम सेवन से दें तो नहीं जाने वाला है। फोर थर्टी वन को अगर हम थ्री से दें तो भी नहीं जाने वाला है। फोर थर्टी वन को अगर हम थर्टीन से दें, आप एक बार ऐसे करके देखो तो एस एन, एस एन का फॉर्मूला होता है N by two, two A plus N minus one D, ये होता है ना। एस एन क्या है, five ninety which is equal to N upon two और टू ए, ए है हमारा वन, तो two into one two, N minus one और डी, डी है थ्री, तो five ninety which is equal to N upon two, two plus three N minus three, three N minus one, चीज़ें तो सेम ही बन जाएंगी। आप रुको कुछ सोचते हैं अब। लेकिन अगर हम यहाँ से एन निकाल ले तो इस टू को आप इधर मल्टीप्लाई करो क्या हो जाएगा, इस टू को इधर या रहने दो आप। देखो इस टू को अगर हम इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव नाइन्टी को जब हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, या फिर आप टू इंटू फाइव नाइन्टी रखो which is equal to N, और ये हो गया थ्री एन माइनस वन। अब रुको हम सीट ले, तो आप देखो बस आप ये वाला एन ध्यान में रखना और फिर हम यहाँ से सॉल्व कर रहे हैं। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी, नहीं सॉरी सॉरी इलेवन हंड्रेड एट्टी हो जाएगा, फाइव नाइन्टी है ना, five which is equal to N into three N minus one. तो ये हो गया eleven hundred eighty which is equal to N square three N square minus N हो जाएगा।
यही हो जाएगा। Three n square minus n minus eleven hundred eighty which is equal to zero. एक तो ये हो सकता है, ऐसे ही करना पड़ेगा ना, और क्या ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा लो। क्वाड्रेटिक फार्मूला क्या होता है, एक्स निकालने का फार्मूला होता है minus b plus minus square root of b square minus four a c upon में टू ए। ए यहाँ पर थ्री है, बी वन है और सी है आपका minus eleven eighty, b minus one है, तो माइनस प्लस वन हो जाएगा, plus minus square root of b square, minus one का square one, minus four a c, बहुत लॉन्ग जा रहा है ये, ये भी टेक्निक। और कुछ सोचते हैं, नहीं ये भी रहने दो आप, और कुछ सोचते हैं, ये भी बहुत लंबा जा रहा है। इलेवन एट्टी है ना, अब देखो ये था two into five ninety which is equal to n. अगर हम कंपेयर करें एन टू होगा, टू तो बिल्कुल इसको सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा। अच्छा अगर हम इस जीरो को इसके साथ लगा दें twenty into fifty nine which is equal to n three n minus one, हाँ बिल्कुल इस बार हो गया। आप कंपेयर कर लो, एन जो है आपका ट्वेंटी है, एन आपका ट्वेंटी है। कैसे किया, अब देखो एन ट्वेंटी, आप यहाँ पे ट्वेंटी डालो, देखो three into twenty sixty, sixty minus one fifty nine, बिल्कुल हो गया। तो एन हमारा ट्वेंटी आ गया, एन ट्वेंटी आ गया। एक्स निकालना बहुत आसान है, एक्स का एक्स क्या था, एक्स प्लस टू अपॉन में थ्री, ये ट्वेंटी तो एक्स प्लस टू अपॉन में थ्री, इस थ्री को इस साइड शिफ्ट करा सिक्सटी, एक्स प्लस टू इस टू को इधर ले आया, sixty minus two fifty eight, तो एक्स का वैल्यू फिफ्टी एट आ गया। ठीक है, तो आप देखो एक बार, I hope आपको ये समझ आया होगा। तो आप देखो एक बार,